आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। आज हम करने जा रहे हैं हमारी छठी की कक्षाओं के लिए सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट जो हमारे अतीत से है। बिल्कुल ये वही वर्कशीट का दूसरा हिस्सा है जो हमने पिछली बार पढ़ा था। आज की वर्कशीट का नंबर है 20 और आज हमारी तारीख है 7 दिसंबर। तो शुरू करते हैं। सातवां पाठ है नए प्रश्न नए विचार। चित्र को देखेंगे तो आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं किसी गुरुकुल का चित्र है। बीच में गुरु बैठे हुए हैं और उनके पास में उनके सभी शिष्य बैठे हैं और देखकर पता चलता है कि विचार विमर्श किया जा रहा है या हो सकता है सवालों के जवाब पूछे और बताए जा रहे हों। और बहुत ही मनोहर दृश्य है। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। आपने उपनिषद शब्द कई बार सुना होगा। आज जानते हैं इस शब्द का मतलब क्या होता है। उपनिषद शब्द का मतलब होता है गुरु के समीप बैठना। गुरु के समीप बैठकर क्या किया जाता है? इन ग्रंथों में अध्यापकों और छात्रों के बीच बातचीत का संकलन है। अगर हमसे पूछा जाए कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या है तो आप बताएंगे कि उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। लेकिन आपसे पूछा जाए उपनिषदों के अंदर क्या है, क्या लिखा हुआ है या उसमें क्या संकलित किया गया है, तो आप बताएंगे इन ग्रंथों में अध्यापकों और छात्रों यानी कि गुरु और शिष्य के बीच बातचीत का संकलन है। मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ये बातचीत जो हमारे पाठ का नाम है प्रश्न, नए प्रश्न नए विचार, जो भी शिष्यों के मन में प्रश्न होते थे उन पर विचार किया जाता था गुरु के साथ बैठकर, उसी का संकलन इन ग्रंथों में है। अब बढ़ते हैं आगे। ठीक उसी समय जिस समय बुद्ध, महात्मा बुद्ध उपदेश दे रहे थे, शायद उससे थोड़ा पहले अन्य विचारकों ने भी कठिन सवालों के जवाब खोजने की कोशिश की। आपको याद है ना, महात्मा बुद्ध ऐसे ही बहुत सारे प्रश्नों की खोज में, उनके उत्तरों की खोज में, उत्तर तात्पर्य ज्ञान, ज्ञान की खोज में अपना सब कुछ छोड़कर निकल गए थे और अंततः उन्होंने ज्ञान प्राप्ति की। अब बढ़ते हैं आगे। यहाँ पर अब हम अन्य विचारकों की बात कर रहे हैं जो और इसी तरीके के व्यक्ति थे, लोग थे, विचारक जिन्हें हम कहते हैं।
उनमें से कुछ ऐसे थे जो जानना चाहते थे मृत्यु के बाद का जीवन कैसा है, तो कुछ जानना चाहते थे कि जो यज्ञ किए जाते हैं वो क्यों किए जाते हैं। और बहुत सारे विचारकों का ये मानना भी था कि ब्रह्मांड में कुछ तो है जो हमेशा रहता है, मृत्यु के बाद भी रहता है। और उन्होंने इसी को जो जिसे यहाँ पर कहा है कि स्थायी है और मृत्यु के बाद भी जो शेष रह जाता है उसे आत्मा या ब्रह्म या सार्वभौमिक आत्मा के रूप में वर्णित किया है। वे मानते थे कि आखिरकार आत्मा और ब्रह्म दोनों एक ही हैं, आत्मा और ईश्वर दोनों एक ही हैं। इसी संदर्भ में आगे अगर चलें तो अधिकांश चर्चाओं में भाग लेने वाले विचारक पुरुष थे, विशेषकर ब्राह्मण और राजा थे। कभी-कभी गार्गी जैसी स्त्री विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें पता चलता है कि सिर्फ पुरुष ही नहीं, स्त्री विद्वान या स्त्री विचारक भी उस जमाने में मौजूद थी, जो अपनी विद्वता के लिए यानी कि अपने ज्ञान के लिए प्रसिद्ध थी और राज दरबारों में होने वाली चर्चाओं में भाग लेती थी। और ये चर्चा सिर्फ राजकाज की बातों पर नहीं होती थी, ये ज्ञान की चर्चाएं होती थी। निर्धन व्यक्ति इन चर्चाओं में बहुत कम भाग लिया करते थे, लेकिन कुछ निर्धन व्यक्ति ऐसे थे जो अपवाद के रूप में हमें देखने को मिलते हैं, मतलब उनका भाग लेना हमें दिखाई देता है। जैसे हम आज के ज़माने में भी बात करते हैं कि कुछ गरीब बच्चे प्रखर रूप से सामने आते हैं बड़े विद्वानों के रूप में, जिसे हम वैज्ञानिक कह देते हैं, और दूसरे बहुत बड़े-बड़े पदों पर वो आसीन होते हैं अपनी क्षमता के, अपनी विद्वता के बल पर। तो ऐसे ही कुछ व्यक्ति हमें अपवाद के रूप में देखने को मिलते हैं। हो सकता है आगे आने वाली वर्कशीट में हम उनके बारे में बात करें कि ये कौन लोग थे। अभी बढ़ते हैं हम आगे और देखते हैं आज हमने क्या सीखा। उपनिषद शब्द का अर्थ हमने अभी-अभी पढ़ा, गुरु के समीप बैठना। दूसरा प्रश्न है, विचारक किन सवालों के जवाब खोजना चाहते थे? तो हमने बात की, कुछ विचारक जानना चाहते थे मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में, तो अन्य जानना चाहते थे कि जो यज्ञ किए जाते हैं वो क्यों किए जाते हैं। उस समय की एक महिला विचारक का नाम बताना है और वो हमारी वर्कशीट में दिया गया है, तो हम गार्गी का ही नाम लिख लेते हैं। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। मैं उम्मीद करती हूँ Maha Adhyayan की तरफ से आपको मिलने वाली इस वीडियो के द्वारा वर्कशीट को करना आसान और समझना भी आसान हो गया होगा। अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan आपके लिए इसी तरह वीडियो बनाता रहे, लाता रहे, काम आसान करता रहे, तो ज़रूरी है चैनल चलता रहे। उसके लिए ज़रूरी है Maha Adhyayan को लाइक्स, शेयर्स और सब्सक्राइबर्स मिलते रहें। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए, हो सके तो शेयर भी कीजिए। साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी वीडियो के ठीक नीचे रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब, उसे क्लिक कर दीजिए, उसका कलर चेंज हो जाएगा और वहाँ पे लिखा होगा फिर सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और धन्यवाद।